इस कहानी के माध्यम से आप बहुत कुछ सीखने वाले हो। एक बार भगवान बुद्ध आत्मज्ञान की खोज में तपस्या कर रहे थे। उनके मन में विभिन्न प्रकार के प्रश्न उठ रहे थे। उन्हें प्रश्नों का उत्तर चाहिए था, लेकिन उनके प्रयासों के बाद भी उन्हें सफलता नहीं मिली। वे आत्मज्ञान की प्राप्ति के लिए कठोर तपस्या करने लगे। उन्होंने अनेक कष्ट सहन किए, कई स्थानों की यात्रा की, परंतु जो समाधान उन्हें चाहिए था वह उन्हें मिला नहीं। एक दिन उनके मन में कुछ निराशा का संचार हुआ। सोचने लगे। उन्होंने धन, माया, मोह और समस्त संसार की वस्तुओं का त्याग कर दिया, फिर भी उन्हें आत्मज्ञान की प्राप्ति नहीं हुई। उन्होंने अपने मन में कहा, क्या मैं कभी आत्मज्ञान की प्राप्ति कर सकूंगा? मुझे आगे क्या करना चाहिए? इसी प्रकार के अनेक प्रश्न बुद्ध के मन में उठ रहे थे। तपस्या में सफलता की कोई किरण दिखाई नहीं दे रही थी और इधर बुद्ध ने प्रयासों में कोई कमी नहीं छोड़ी। वे उदास मन में इन्हीं प्रश्नों में मंथन कर रहे थे। इसी दौरान उन्हें प्यास लगी। वे अपने आसन से उठे और जल पीने के लिए सरोवर के पास गए। वहां उन्होंने एक अद्भुत दृश्य देखा। एक गिलहरी मुंह में कोई फल लिए हुए सरोवर के पास आई और फल उससे छूटकर सरोवर में गिर गया। गिलहरी ने देखा फल पानी की गहराई में जा रहा है और उस फल को निकालने के लिए गिलहरी ने पानी में छलांग लगा दिया। उसने अपना शरीर पानी में भिगोया और बाहर आ गई। उसने यह क्रम जारी रखा और यही काम वो बार बार कर रही थी। वह लगातार अपने काम में जुटी रही। बुद्ध सोचने लगे, यह कैसी गिलहरी है, सरोवर का जल यह कभी सुखा नहीं सकेगी। लेकिन इसने हिम्मत नहीं हारी। यह पूरी शक्ति लगाकर सरोवर को खाली करने में जुटी है। अचानक बुद्ध के मन में एक विचार का उदय हुआ, यह तो एक गिलहरी है, फिर भी अपने लक्ष्य को प्राप्त करने में जुटी है। मैं तो इंसान हूँ, आत्मज्ञान की प्राप्ति नहीं हुआ तो मन में निराशा का भाव आने लगे। मैं पुनः तपस्या में जुट जाऊंगा। इस प्रकार महात्मा बुद्ध ने गिलहरी से भी शिक्षा प्राप्त की और तपस्या में जुट गए और एक दिन उन्हें आत्मज्ञान प्राप्त हो गया और वे भगवान बुद्ध हो गए। आपने इस वीडियो से क्या सीखा हमें कमेंट में जरूर बताएं। अगर वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज हमें फॉलो जरूर करें।